पंचायत चुनाव को लेकर इस वक्त की बड़ी खबर, हरियाणा राज्य चुनाव आयोग ने पंचायत विभाग को पत्र लिखा है, तीस सितंबर से पहले नहीं करवाए जा सकते प्रदेश में पंचायत चुनाव। बड़ी खबर, विभाग से मांगी गई जानकारी नहीं हुई उपलब्ध, चुनाव आयोग। पंचायत चुनाव को लेकर इस वक्त की बड़ी खबर, एक बड़ा अपडेट। हरियाणा राज्य चुनाव आयोग ने पंचायत विभाग को पत्र लिखा है, तीस सितंबर से पहले नहीं करवाए जा सकते प्रदेश में पंचायत चुनाव। विभाग से मांगी गई जानकारी नहीं हुई उपलब्ध, चुनाव आयोग ने कहा है। और कुछ तस्वीरें आप तक हम साझा कर रहे हैं। देखिए, हरियाणा राज्य चुनाव आयोग ने पंचायत विभाग को पत्र लिखा है कि तीस सितंबर से पहले प्रदेश में पंचायत चुनाव नहीं करवाए जा सकते, तो वहीं विभाग से मांगी गई जानकारी उपलब्ध नहीं हुई है। ज्यादा जानकारी के साथ मेरे सहयोगी रवि जुड़ गए हैं। रवि, फिलहाल क्या कुछ अपडेट? हम्म
खबर जो है वो सामने आई है, पंचायत चुनाव में देरी हो सकती है। राज्य चुनाव आयोग ने सरकार को पत्र लिखा है। चुनाव आयोग ने सरकार को कई बिंदुओं पर बाईस सितंबर तक जो जानकारी है वो मांगी है।
हम्म
आयोग ने पत्र में कहा है, सरकार ने सरकार से बाईस सितंबर तक जानकारी मिलने पर तीस नवंबर तक चुनाव आयोग चुनाव कराने में सक्षम है।
हम्म
दस मई को सुप्रीम कोर्ट के बी सी वर्ग के रिजर्वेशन की रिट पिटीशन पर दिए गए फैसले पर सरकार का कोई स्पष्टीकरण नहीं आया है राज्य चुनाव आयोग के पास।
हम्म
इसके अलावा अगर बात की जाए, बैकवर्ड कैटेगरी को आरक्षण देने के लिए गठित दर्शन सिंह आयोग की सिफारिशी सिफारिशों के अनुसार जारी अध्यादेश में आरक्षण की विस्तार से जानकारी भी मांगी गई है सरकार से। कुछ इलाकों में दोबारा से वार्डबंदी होने से भी आरक्षण के नियमों में दिक्कत आ रही है। तो ये तमाम जो वजह है वो कहीं ना कहीं जो है पंचायत चुनाव में देरी कर सकती है। और चुनाव आयोग की तरफ से कहा गया है कि तीस नवंबर तक जो है चुनाव आयोग चुनाव कराने में सक्षम है।
हम्म
इससे पहले कहीं ना कहीं कठिनाई आ गई। अगर बाईस सितंबर तक सरकार की तरफ से तमाम जो जानकारियां हैं वो चुनाव आयोग को दे दी जाती हैं तो तीस नवंबर तक चुनाव कराया जा सकता है।
हम्म हम्म रवि, चुनाव आयोग ने इस मामले पर कहा है कि विभाग से जानकारी मांगी गई लेकिन जानकारी जो है वो उपलब्ध नहीं हुई है।
जी
इसके अलावा आप क्या कुछ जानकारी दे पाएंगे?
बिल्कुल सृष्टि, देखिए तमाम जो जानकारियां चुनाव आयोग को चुनाव कंडक्ट कराने से पहले चाहिए होती हैं वो सरकार की तरफ से मुहैया नहीं कराई गई या फिर उनमें कुछ कमियां रह गई। तो ऐसे में चुनाव आयोग की तरफ से साफ किया गया है कि बाईस सितंबर तक अगर सरकार की तरफ से तमाम जो जानकारियां हैं वो उपलब्ध करा दी जाती हैं तो तीस नवंबर तक जो है चुनाव आयोग चुनाव कराने में सक्षम है।
हम्म
इससे पहले जो है वो कहीं ना कहीं चुनाव नहीं हो सकता। तो ये कहीं ना कहीं चीजें निकल करके सामने आ रही है।
हम्म
जिस प्रकार की तमाम जो अड़चने जो सामने आई हैं चुनाव आयोग के, इसके चलते कहीं ना कहीं पंचायत इलेक्शन में फिर देरी के संकेत नजर आ रहे हैं।
हम्म हम्म
कहीं ना कहीं चुनाव आयोग की अगर बात मानी जाए तो सृष्टि, सीधा सीधा साफ स्पष्टों में साफ शब्दों में चुनाव आयोग ने लिखा है बाईस सितंबर तक तमाम जो जानकारी अगर मिलती है तो तीस नवंबर तक चुनाव आयोग चुनाव कराने में सक्षम है।
हाँ, चलिए रवि, बहुत शुक्रिया पूरी जानकारी देने के लिए।